नमस्कार। दिल्ली गाजीपुर अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर आपका स्वागत है। माफ कीजिएगा, गलती से मैंने अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं बोला है। बोलने की वजह है जो यहाँ का की स्थिति है, जो दृश्य है, वो कुछ उसी तरह का है। ऐसे बाड़, ऐसे फेंस अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर ही आपको देखने को मिलेंगे। अगर आप अंतर्राष्ट्रीय सीमा की फीलिंग लेना चाहते हैं तो एक बार गाजीपुर बॉर्डर पे आइए और यहाँ का नज़ारा देखिए। थोड़ा पास चलेंगे तो फिर आपको बताएँगे। दरअसल ये वो रास्ता है जहाँ यहाँ गाजियाबाद की लोकल ट्रैफिक आती है, वो कल से बंद है। तो बंद भी कैसे किया गया है वो देखने के लिए ये इसलिए किया गया है कि जो लोग पैदल कोशिश करते थे जाने के लिए वो पैदल न जाएं। ये व्यवस्था गाड़ियों के लिए है। और एक चीज और मैं दिखाऊंगा, देखेंगे तो आपको अपने आप पर भरोसा नहीं होगा। मैं जो बताऊंगा तो मेरे पर भरोसा नहीं होगा। वो क्या है उसे देखिए। ये आप देखिए, ये क्या है, इसे देखिए और फिर सोचिए कि ये क्या है। बैरिकेटिंग इतनी सख्त है, बाड़ लगे हैं, फेंसिंग लगी है, उसके बावजूद ये जो व्यवस्था की गई है कि इधर से कोई गाड़ी अगर क्रॉस करे तो उसके टायर पंक्चर हो जाए। तो ये है तैयारी आज की। लेकिन ये तैयारी कब होनी चाहिए थी? ये तैयारी उस दिन होनी चाहिए थी जिस दिन किसानों को ट्रैक्टर परेड करना था। उस दिन इस तरह की कोई तैयारी नहीं थी। ये सड़क स्थानीय यातायात के लिए खुली हुई थी। थोड़ा सा ऊपर भी मैं दिखाऊं, ये जो हाईवे है दिल्ली आने और जाने वाला, इसमें दिल्ली की तरफ जाने वाला हाईवे है, किसानों का उस पर धरना चल रहा है। और दूसरे तरफ दो जो लेन है वो दिल्ली से यूपी की तरफ आगे गाजियाबाद मेरठ की तरफ जाने का रास्ता है, उसे पुलिस ने बंद कर रखा है। एक बार फिर यहां से देखिए और देखने के बाद महसूस कीजिए कि मैं अगर कह रहा हूं कि दिल्ली और यूपी का की ये अंतर्राष्ट्रीय सीमा है तो क्या मैं गलत कह रहा हूं? क्यों किया गया है मुझे नहीं पता, जवाब कोई नहीं दे रहा है। सख्ती इतनी है कि मुझे रिपोर्टिंग करने आना है तो मैं यहाँ नहीं आ सकता। ठीक पीछे मैं खड़ा होकर यह कह रहा था कि मुझे इधर आना है रिपोर्टिंग करने, मुझे मना कर दिया गया। वो भी तब जब मैंने पुलिस के एक वरिष्ठ अधिकारी से बताया। अगर मेरे जैसा आदमी जो एक पत्रकार होने का भ्रम पाले हुए हो, उसकी कोई नहीं सुनता हो, तो आम आदमी की क्या बिसात। दिल्ली से गाजियाबाद जाने के लिए कोई रास्ता नहीं है फिलहाल, और गाजियाबाद से दिल्ली जाने के लिए आनंद विहार पर एक आ, पतली सी लेन छोड़ी गई है, जिसके चक्कर में इधर से एंबुलेंस को भी जाने में दिक्कत हो रही है। यहाँ से इधर से कुछ लोग कूद फांद कर चले जाते थे। एक ऊंची दीवार थी जो आठ फीट की दीवार थी, कुछ लोग उसे क्रॉस कर जाते थे। उस दीवार पर लोगों के यातायात को, जो लोग पैदल जाते थे, जो लोग मजदूर हैं, जो गरीब हैं, जिन्हें वो फांदने की कैपेसिटी है, सब लोग नहीं कर सकते हैं, वहां पर दीवार के दोनों तरफ 10-10 फीट गड्ढे खोद दिए गए।